नमस्कार दोस्तों Android वीडियो में आप सभी का स्वागत है आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले है आपको K3 के Tips & Tricks और Realme X के Tips & Tricks के बारे में और दोस्तों यहाँ पे आपको K3 और Realme X दोनों में ही आप लोग को ColorOS 6 देखने को मिल जाता है और दोनों फोन का एकदम फीचर्स जो है एकदम सेम है डिट्टो सेम फीचर्स आप लोग को देखने को मिल जाता है तो यहाँ पे मैं दो फोन का अलग-अलग फीचर वीडियो ना बना के यहाँ पे एक ही फोन का फीचर वीडियो बना रहा हूं Realme X का अलग से मैं यहाँ नहीं बना रहा हूं लेकि देख लेते हैं क्या है रिल्मी एक्स या फिर ओपो की त्रीकर टिप्स और ट्रिक्स और इसके सारे फीचर्स वीडियो थोड़ा तरंबार होने बाला है मैं पहले आप लोग उता दू थोड़ा फेशन्स रखे आप लोग वीडियो को पूरा देख लीजिए चलिए दोस्तों सुरू करते हैं इसके वीडियो कि दोस्तों यहां पे फर्स्ट चीज जो नए आप लोग को देखने सेटिक्स में जाने के बाद आप यहां पे Home-Screen Mode को ड्राव से छोड़के स्टैंडर्ड मोड कर गोर दीजिए तो आप यहां पर कोई भी ड्रावर नहीं है सारे यहां पर ओपर आगया है और उसके سाथ 2 फिंगर नियुकर पर जो settings आता है यहां पर बहुत सरे options आप लोगो देखने को मिलता है जैसे यहां पर show app prediction का option दिया गया है जैसे आप लोग यहां पर जब app drawer open करते हैं तो यहां पर app prediction के अंदर recently used apps और जो most used app है वो यहां पर आप लोगो prediction में दिख जाएंगे जिसके मतल से आप लोगो easily अपना most useful apps यहां पर दिख जाएंगे चाहे तो आप उसको off करेंगे रख सकते हैं यहां पर आप लोगो settings के अंदर वो सब कुछ देखने को मिल जाता है और उसके बाद यहां पर home screen layout को आप लोग change कर सकते हैं 4 by 6 से बढ़ा के 5 by 6 कर सकते हैं उसके हिसाब से आप लोग को यहां पर ज्यादा जगा मिल जाएगा साथी में आप लोग को यहां पर app startup and closing animation speed को यहां पर change कर सकते हैं देख सकते हैं fast, normal या slow कर सकते हैं तो एनिमेसिंस थोड़ा कम दिखेंगे और slow करेंगे तो एनिमेसिंस थोड़ा जादा दिखेंगे और यहां पर lock screen magazine को आप लोग यहां से enable and disable कर सकते हैं अगर आप लोग को lock screen में हर वार एक नया नया wallpaper देखना पसंद है तो आप लोग lock screen magazine को enable करके रख सकते हैं जैसे देख सकते हैं यहां पर enabled है और update using mobile data करेंगे तो यहां पर आपका जो wallpapers है यह जो change हो रहा है यह mobile data के ऊपर भी आपका update होता रहेगा उसके बाद आप लोग को यहां पर transition effects मिल जाएंगे different different transitions आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे और उसके बाद यहां पर बहुत सारे widgets आप लोगों मिल जाएंगे, widgets को आप अपने हिसाब से add कर सकते हैं, यहां पर प्रिलोड़ेट दिये गया है, आप अपने हिसाब से यहां पर कोई वी widgets को लाके screen के ऊपर छोड़ सकते हैं, और यहां पर two finger से pinch करने के बाद आप लोग यहां से multiple apps को जो तो multiple apps को इसी तरह से uninstall कर सकते हैं, लेकिन उन apps को uninstallable होना चाहिए, क्योंकि system apps को आप uninstall नहीं कर सकते हैं, तो system apps को अगर आप select करेंगे, तो वहां पर uninstall आपका नहीं रहेगा, इसके बाद आप लोगों को यहां पर देखने को मिलेगा, phone manager, phone manager के अंदर आप जाएंगे, तो यहां पर आप लोगों को बहुत सारे चीज़े देखने को मिलेंगे, जैसे clean up storage करेंगे, तो आप लोगों का junk files यहां से delete हो जाएगा, privacy permissions को आप यहां से allow कर सकते हैं, virus can directly कर सकते हैं, routine test check up कर सकते हैं, और payment protection का option भी आप लोगों को यहां पर दिया गया है, उसके बाद home screen में अगर आप left से right side के तरफ swipe करेंगे, तो smart assistant का option आप लोगों को मिल जाएगा, आप लोग smart assistant को turn on कर लीजिए, smart assistant को turn on करने के लिए, आप लोगों को allow करना है, और उसके बाद आपका smart assistant on हो जाएगा, यहां पर आपके लिए बहुत सारे useful cards देखने को मिल जाएगे, साथ आप में बहुत सारे applications भी आप लोग करेंगे, जैसे यहां पर आप लोग scan document कर सकते है, photo translate directly कर सकते है, किसी भी visiting card को scan कर सकते है, या फिर currency conversion भी कर सकते है, और यहां पर एक चीज़ मैं आप लोग बता दूँ, यहां पर यह जो मैं tips and tricks और features बता रहा हूँ, यह India specific features है, तो हो को यह features ना मिले, कुछ features change हो सकता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग को comment आ रहा है, कि उन लोग को features नहीं मिल रहा है, तो अगर आप बाहर के कोई phone use कर रहा है, यानि कि same phone बाहर के country से खरीदा है, तो आप लोग को same features देखने को नहीं मिलेंगे, और देख सकते है tips tracker का feature यहा smart services का, smart services के अंदर जाके आप लोग smart assistant को बंद कर देंगे, तो यहाँ पे left से right swipe करने से आपका यहाँ पे smart assistant नहीं आएगा, यहाँ पे आप लोग देख सकते है, battery percentage यहाँ पे show नहीं हो रहा है, लेकिन अगर आपको battery percentage चाहिए, तो setting में जाके वो काम आप कर सकते हैं, इसके लिए setting में चले जाए, जाने के बाद आप लोग गुम लेगा notification and status bar, status bar में आके आप लोग battery percentage देख सकते हैं, यहाँ पे enable कर सकते हैं, enable करने के बाद आपका यहाँ पे battery percentage जो नहीं था, वो यहाँ पे show हो जाएगा, देख सकते हैं, यहाँ पे battery percentage show हो रहा है, तो आप अपने आप से यूज कर सकते हैं, अगर आपको battery percentage नहीं चाहिए, तो आप यहाँ से off भी कर सकते हैं, और show real time network speed आप यहाँ से कर सकते हैं, network का जो speed है current वो आप लोग यहाँ पे show हो जाएगा, इसके बाद display and brightness में जाके आप लोग यहाँ पे अपने phone के जो tone है, display के tone है, उसको थोड़ा yellowish tint आजाएगा, या फिर थोड़ा cool tone दे सकते हैं, जिससे आपको यहाँ पे थोड़ा blueish tint आजाएगा, जैसे आपको पसंद है, वैसा आप रख सकते हैं, और उतना ही नहीं आप लोग को यहाँ पे low brightness flicker free eye care का option दिया गया है, इसको enable करेंगे, तो low light में भी आपक यूज करने फोन का आपका बहुत ही help रहेगा, और उसी के साथ आप display color को यहाँ पे totally change कर सकते, डिस्पले color में रख सकते, या फिर दिस्पले black and white बना सकते, एक देमी डिस्पले जो था पूरा black and white बनके आ गया है, तो ऐसा भी आप कर सकते हैं, अगर आपको चाहिए, और comfortable night time reading को अगर आप करेंगे, तो देख सकते, पूरा ही एक dark theme आ गया है, dark theme बना के आप use कर सकते हैं, पूरा iPhone का theme था, पूरा dark हो गया है, और black and white हो गया है, देख सकते हैं, तो ऐसे करके अगर आप use करना चाहते, तो ऐसे करके भी आप use कर सकते हैं, और यहाँ पे आप लोग क अपको pop-up camera देखने को मिलता है लेकिन जब आप पॉप अपके यहांपर open होता है तो आप लोग closely सुझेंगे तो यहांपर आपका पॉप अपका जो है थोड़ा sound करता है कर सकते इसके लिए आपको sound and vibration के अंदर जाना होगा जाने के बाद आप लोग को देखने को में लेकर नीचे के तरप option pop-up camera movement sound effect इसको none किया गया है यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर option दिया गया है तीन तरह का यहाँ पर option दिया गया है आप अपने हिसाब से choose कर सकते हैं और अगर आपको पसंद नहीं है तो आप नन करके रख सकते हैं Dolby Atmos का feature आप लोग के यहाँ पर मिल जाता है हालाकि इसके लिए आप लोग को earphones यूज करना पड़ेगा Fingerprint animation का भी sound आप लोग यहाँ से बंद कर सकते हैं देख सकते हैं अभी enable किया मैंने तो जब भी fingerprint से touch करेंगे तो यहाँ पर थोड़ा sound होगा आप चाहिए तो उसको भी off करकर रख सकते हैं उसके बाद आप लोग को यहाँ पर smart services का feature मिल जाता है smart services के अंदर में आप लोग को स्मार्ट एस्टेंट साथी में smart driving का feature मिल जाता है smart driving करेंगे तो driving mode में अगर आप cars drive कर रहे हैं तो driving mode में अगर आप रखेंगे तो आपके पास कोई call आएगा तो automatic reject होके SMS चला जाएगे कि आप drive कर रहे हैं और bike ride कर रहे हैं तो similar आपके पास यहाँ पर वही काम करेगा जब तक आप riding mode में है तब तक आपके पास calls नहीं receive होंगे और message automatic caller के पास चला जाएगे कि आप bike ride कर रहे हैं तो जो आपके लिए applicable है उसको आप use कर सकते हैं इसके बाद convenience aid का option आप लोगों मिल जाता है जिसके अंदर में आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर navigation keys को आप लोग totally change कर सकते हैं swipe up gestures from both sides कर सकते हैं यहाँ पर यह तोड़ा नया है इसको अगर आप apply करते हैं तो यहाँ पर किसी भी साइट से swipe करेंगे तो आपका यहाँ पर back में चला आएगा देख सकते हैं किसी भी साइट से यहाँ पर कर रहा हूँ तो automatic यह back में जा रहा है और बीच में से करेंगे तो आपका यहां पर recent मेनुँ चला रहा है तो अगर आप चाहे तो ऐसे करके भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन अगर आप चाहे तो swipe up gestures भी कर सकते हैं मतलब नीचे से करेंगे तो back में जाएगा आपका automatic और बीच में से करेंगे तो आपका यहां पर hold होके रह जाएगा और इतना ही नहीं वर्चुवल कीस भी यूजा Chь गए यहां पर by default टीन virtual कीस दिये गया है अग्र आप चाहे तो यहां पर two virtual keys भी यूज़ कर सकते है और virtual keys को आप हाइड भी कर सकते हैं यहाँ पर hide का एक option आ जाता है, इसको click करेंगे, तो आपका यहाँ पर virtual keys जो था, यहाँ पर automatic hide हो गया है, देख सकते हैं, कोई virtual keys यहाँ पर नहीं है, नेकिल नीचे से swipe करेंगे, तो वो दो बारा से आ जाता है, देख सकते हैं, साथी में assistive ball का feature आप लोगों मिल जाता है, assistive ball देख सकते हैं, यहाँ पर एक ball आ गया है, इसको tap करके आप बहुत सरे functions कर सकते हैं, जैसे tap करके back में जा सकते हैं, double tap करके, recent में जा सकते हैं, और long press करेंगे तो home में जा सकते हैं, और assistive ball में देख सकते हैं, gesture operations भी दिया गया है, साथ में tap menu भी दिया गया है, tap menu से tap करेंगे तो यहाँ पर कुछ functions आपको मिल जाएंगे, आपको tap करने की जरुरत नहीं है, double tap या single tap करने की जरुरत नहीं है, सिर्फ single tap करेंगे तो यहाँ पर कुछ certain functions जैसे screen sort, lock screen, home, recent और back option यहाँ से आपको मिल जाता है, तो अगर आप बार बार यह नीचे back options या recent menu सेलेक करना नहीं चाहते हैं, तो आप यहाँ पर assistive ball को use करके भी अपना काम चला सकते हैं, similarly smart slider भी आपको यहाँ पर मिल जाता है, इसको enable रखेंगे, तो देख सकते हैं यहाँ पर smart slide bar में कुछ applications आपको दिये गया है, इनको आप use कर सकते हैं, चाहे तो आप extra कुछ applications को भी यहाँ से add कर सकते हैं, और smart slider भी आप landscape mode में use करेंगे, ऐसा भी करके आप रख सकते हैं, लेकिन उसको ना ही करें, तो ही बेटर रहेगा, आप किसी भी mode में smart slider को use कर पाएंगे, साथी में gesture and motion का feature मिल जाता है, screen of gestures यहाँ पर दिये गया है, screen of gestures को enable करेंगे, तो देख सकते हैं, double tap to turn on screen का option दिया गय करने से यहाँ पर camera enable हो गया है, तो ऐसे कुछ gestures आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, और साथी में यहाँ पर screen of gestures को यहाँ पर add कर सकते हैं, draw a करके क्या होगा, slide up करके क्या होगा, यहाँ पर देख सकते हैं, कुछ functions दिया गया है, unlock call या start an app, यह सारे options दिया गया है, आप अपन देखने को मिलेंगे, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं, anti harassment and fraud का option दिया गया है, तो यहाँ पर आप blacklist कर अंदर में कुछ certain phone numbers को add कर सकते हैं, और उन number से आपके पास कोई भी calls नहीं आएगा, साथी में app encryption का feature देखने को मिल जाता है, इसके लिए पहले आप लोगो set passcode करना होगा, तो देख सकते हैं, यहाँ पर ऐसे करके set passcode कर सकते हैं, हाला कि यहाँ पर जब भी आप कोई भी passcode देना चाहेंगे, तो यहाँ पर आप लोगो passcode ही पूछेगा, लेकिन मैं यहाँ प passcode नहीं, pattern कैसे डाल सकते हैं, वो भी मैं आप लोगो बताता हूँ, देख सकते हैं, यहाँ पर privacy passcode डालने के लिए बोल रहा है, लेकिन उसी के नीचे other encryption method दिया गया है, इसको select करेंगे, तो आप लोगो other encryption method जो है, वो देखने को मिलेंगे, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं pattern code दिया गया है, 4 digit numeric passcode, 4 to 16 digit numeric passcode या फिर 4 to 16 digit alpha numeric passcode दिया गया है, हम लोग pattern यूज़ करेंगे, तो pattern यूज़ करने के बाद देख सकते हैं, यहाँ पर आप लोगो एक question का answer देना पड़ेगा, इसके बाद आप लोग यहाँ पर certain apps को यहाँ पर lock करकर रख सकते हैं, और face को भी आप उनके साथ रच कर सकते हैं, तो उन अपको आप fingerprint के face से open भी कर सकते हैं, तो यहाँ पर मैंने gallery को lock कर दिया है, और देख सकते हैं, gallery को पर fingerprint से भी open कर पा रहा हूँ, और उसके बाद आप लोगो को यहाँ पर kids face का feature देखने को मिलता है, kids face के अंदर में जाएंग तो certain कुछ apps यह आप use कर सकते हैं, आप use करने दे सकते हैं अपने बच्चों को, और duration आप change कर सकते हैं, कितने duration तक आप use करने देना चाहते हैं, और apps allowed में आप क्या कि apps allow करना चाहते हैं, वो आप यहाँ पर add कर सकते हैं, यहाँ पर आप चाहें दो, तीन जितने चाहें आप आप एड़ करके रख सकते हैं, इंटर कीट स्पेस करेंगे तो देखेंगे, वहाँ पे सिर्फ दो ही एप्स यहाँ पे आप लोग को शो करेगा, और कोई भी एग्जिट करना चाहेगा, तो यहाँ पे आपका पास कोड या आपका फिंगर्फिंट पूछेगा, तो कोई भी यूज कर रहा है, तो वो यह नहीं खोल पाएगा, और उसी के साथ में यहाँ पे प्राइवेट सेफ का फीचर दिया गया है, प्राइवेट सेफ के अंदर में, आप यहाँ पे अपने पोटोज, वीडियो या डॉकुमेंट्स बगेरा रख सकते हैं, और यहाँ पे देख स देख सकते हैं, यहाँ पे पैटरन पूछ रहा है, पूछने के बाद आप देख सकते हैं, यहाँ पे प्राइवेट सेफ आ गया है, और इसके अंदर में आप कुछ भी रखेंगे, तो वो कोई दूसरा आदमी यूज नहीं कर पाएगा, एक्सेस नहीं कर पाएगा, और उस से आपका बहुत जादा बैटरी सेब होगा, एडिशनल सेटिंग्स के अंदर आएंगे, तो यहाँ पे आप लोग को एक यूसफुल सेटिंग मिल जाएगा, जो कि यह OTG कनेक्शन, OTG कनेक्शन को यहाँ पे बाई डिफॉल्ट आप रखा गया है, लेकिन अगर आप कोई इसको आप यहाँ से एनाबिल कर सकते हैं, इसको एनाबिल करने के बाद ही आप OTG डिवाइस को यूस कर पाएंगे, वरना नहीं यूस कर पाएंगे, और उसके बाद आप लोग को यहाँ पे नीचे के तरब एप क्लोन का ओपीचर देखने को मिलता है, यान कि एक ही एप का दो वर्जिन आप यूज़ कर सकते इस फोन से और यहां पे सिर्फ आफ सोशल नेट लोगिंग एपस का ही दो वर्जिन यूज़ कर सकते हैं यान की फेस्बुक का दो अकाउंट वाटसएप का या फिर ट्विटर या इंस्टाग्राम का दो अकाउंट आप सेम पोन से यूज़ कर सकते हैं साथी में यहां पे Excitle diya गया है Apps for a Everyone se 색 लिए आप यहां पे नीचे से स्वाइब करेंगे तो आपका यहां पे एयां पे चालू हो जाएगा b इसके लाब आप चाहे तो recovery mode में दूसरे त्राक से भी जा सकते हैं जैसे मान लीजिए आप रीसेट मेनू में है तो यहां पर थ्री वार को सिलेट करेंगे तो आपको यहां से भी स्प्लिट स्क्रिन का ओप्सन देखने को मिलता है और उसके बाद फिंगर्प्रिंट फेस और पास्कोट में जाएंगे तो यहां पर भी कुछ इंटरिस्टिंग आप्सन आपको देखने को मिलेंगे जैसे fingerprint के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर आप लोग को animation style change करने का option मिलेगा जैसे देख सकते हैं यहाँ पर by default में यह animation दिया गया है अगर आप चाहे तो इसको change करके ऐसा animation बना सकते हैं देख सकते हैं animation अभी change हो गया है देख सकते हैं unlocking के टाइम में animation थोड़ा change हो गया है तो ऐसे करके जैसा animations आपको पसंद है वैसा animation आप रख सकते हैं यहाँ फिंगर प्रिंट के लिए और game space का feature आप लोग देख सकते हैं इससे आप अपना gaming experience जो है थोड़ा बूस्ट कर सकते है और यहाँ पर देख सकते हैं gaming के time में आपको यहाँ पर performance mode का option मिल जाता है देख सकते हैं complete mode, balance mode यहाँ पर low power mode यह सब modes आपको यहाँ पर दिया गया है आप इनको select करके gaming experience और ज्यादा enhance कर सकते हैं और साथी में जब आप game play कर रहे हैं तो यहाँ पर कोई भी notification आएगा तो notification भी आपका यहाँ पर click करेंगे notification तो भी यहाँ पर pop-up window में दिखेगा और साथी में last में आप देख सकते हैं यहाँ पर notification toggles कुछ इस तरह से दिये गया है और यहाँ पर आपको लोग को बहुत सरे features दिये गया है जैसे यहाँ पर देख सकते हैं और इन notification toggles के अंदर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर screen recording का feature दिया गया है यहाँ से अगर आप चाहे तो directly screen recording भी चालू कर सकते हैं और यहाँ पर आप लोग को call के regarding भी कुछ feature देखने को मिलता है उसके लिए आपको dialer में आना है और dialer में आने के बाद इस settings को क्लिक करना है क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर block option दिया गया है आप लोग यहाँ पर directly कुछ numbers को block कर सकते हैं identify unknown numbers का feature दिया गया है automatic unknown numbers identify हो जाएंगे कि वो spam call है या नहीं और उसके साथ में call recording का feature दिया गया है auto record या फिर record unknown calls यह सब बहुत सारे features यहाँ पर दिया गया है आप इनको use कर सकते और call record करके रख सकते हैं तो दोस्तो यह था Oppo K3 का full detailed features का review साथ ही में Realme X में भी आप लोग को similar यही features देखने को मिल जाएंगे जो features मैंने Oppo K3 के लिए आप लोग बताया तो मुझे उम्मीद है आज के यह वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया होगा नए वीडियो के साथ तब तक के लिए गुडबाई और आपका दिन सुभ हो